Learn Easy Subscribe Learn Easy Channel Hello kids! Welcome to Learn Easy Channel आज की कक्षा में हम सीखेंगे सर्वनाम किसे कहते हैं तो चलिए शुरू करें तो बच्चों आज की कक्षा में हम सीखेंगे किस सर्वनाम किसे कहते हैं तो उससे पहले हम ये छोटा सा पैरग्राफ पढ़ते हैं तो देखिए क्या आपको इसमें कुछ अजीब लग रहा है इस पेरग्राफ में कुछ अटपटा सा नहीं लग रहा कि ये बार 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 नाम क्यों लिया जा रहा है बार बार ये रीना नाम देखिए बार बार जो है हम रीना नाम को दोराए जा रहे हैं क्यों और इस तरीके से बार बार रीना नाम लेने से ये पेरग्राफ जो है कितना अटपटा लग रहा है बोलने में भी हमें रुकावट आ रही है और सुनने में भी नहीं अच्छा लग की जगे मैं लिख दूंगी यहाँ वह, वह कल पाठशाला नहीं जाएगी क्यूंकि अब इस रीना की जगे क्या लिख दें हम? उस उसको दिल्ली जाना है रीना, रीना की नानी जी को देखने दिल्ली जा रही है अब यहाँ पर क्या आएगा? सोचे जरा बार बार दो बार रीना नाम आ गया तो यहाँ पर इस रीना की जगे हम लिख देंगे वे है और इस रीना की जगे लिख देंगे अपनी और इसको काट देंगे वह अपनी नानी जी को देखने दिली जा रही है रीना की नानी जी बिमार है अब इस रीना की जगे क्या आएगा? इसको अगर हम इस रीना की जगे हम लिख देंगे उस की नानी जी बिमार है तो अब आप देखिए अब इस पेरग्राफ को हम मैं फिर से पढ़ती हूँ और अब आप सुनिए कि अब ये पेरग्राफ आपको कैसा लग रहा है बोलने में रीना ने कहा कि वह कल पाटशालर नहीं जाएगी क्योंकि उसको दिली जाना है वे अपनी नानी जी को देखने दिली जा रही है उसकी नानी जी बिमार है तो अब देखिए आप अब ये पेरग्राफ पढ़ने में कितना अच्छा लग रहा है बार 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 पहले जब हमने लिका हुआ था बार बार रीना शब्द आ रहा था तो उसे हमें बोलने में भी अजीब लग रहा था और सुनने में भी अजीब लग रहा था कि ये नाम बार बार क्यों लिया जा रहा है तो और अब हमने क्या किया इस नाम की जगे ये जो शब्द हमने प्रयोग किये हैं इन शब्दों को कहते हैं सर्वनाम क्या कहते हैं सर्वनाम तो संग्या शब्द ये क्या था रीना क्या था नाम था किसी का संग्या शब्दों की जगे प्रयोग होने वाले शब्दों को क्या कहते हैं सर्व नाम कहते हैं तो बच्चो अब आपको ये तो समझ आ गया कि नाम ना लेके हम नाम की जगे बार बार नाम ना लेके किन शब्दों का प्रियोग करते हैं हम सर्व नाम शब्दों का प्रियोग करते हैं तो चलिए अब मैं आपको सर्व नाम की परिभाशा बतात सर्व का मतलब होता है सब का तो अर्थात सब का नाम जो है वो सर्वनाम कहलाता है सर्वनाम का क्या अर्थ है सब का नाम जो शब्द सब के नाम के स्थान पर प्रियोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं तो देखें सर्वनाम की क्या परिभाशा है जिन शब्दों का प्रियोग संग्या के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं तो संग्या कोई जब भी नाम है तो वो संग्या है तो उस संग्या के स्थान पर जिन शब्दों का प्रियोग किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं जैसे मैं तुम हम वे है उसका इसका इस सारे इस्तमाल करते हैं तो इसलिए इन्हें सर्वनाम कहते हैं चलिए अब मैं आपको इन्हीं शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करके बताती हूं कि हम अपने वाक्यों में सर्वनाम शब्दों को किस प्रकार प्रयोग करते हैं देखिए मैं अब मैं से क्या वाक्य बनेगा मैं खा रहा हूं, कोई भी वाक्य आप मैं से बना सकते हैं, मैं बाजार जा रही हूं, मैं पुस्तक पढ़ रही हूं, कोई भी वाक्य बन सकता है, मैं शब्द से, तो ये मैं कहा है हमारा सर्वनाम है, इसी तरीके से तुम, तुम जल्दी काम करो, तो यहां तुम क्या है, तुम ह उसके बाद कोई, कोई से कौन सा वाक्य बनेगा देखिए, बाहर कोई आया है, यहां कोई क्या है, कोई हमारा सर्वनाम शब्द है, इसे तरीके से कोई से भी हम और भी वाक्य बना सकते हैं, किसी परकार के भी वाक्य बना सकते हैं, हम, आज हम घूमने जाएंगे, या आज हम हम बाजार जाएंगे, आज हम दिल्ली जाएंगे, कुछ भी वाकिय हम जो है, हम का इस्तमाल करके बना सकते हैं, तो इसमें हमारा कौन सा सर्वनाम प्रयोग हुआ, हम, अगला देखिए, अगला शब्द है आप, आप दिल्ली कब गए, यहां आप क्या है, हमारा सर्वनाम गयते हैं, तो इसी तरीके से यह सारे शब्द क्या हैं हमारे सर्वनाम शब्द हैं, और यह शब्द किसकी जगे आते हैं, यह शब्द संग्या शब्द की जगे प्रयोग किये जाते हैं, तो चलिए मैं अब आपको एक छोटा सा अभ्यास कराती हूं, जिससे आपको और इस अभ्यास में हमें यहां आदी कि आगे दो अप्शन दिये गए हैं और इन दोनों में सरुनाम शब्द हैं आपको यहां से सरुनाम शब्द चुनकर इन खालिस्तान में भरना है तो चलिए शुरू करें पहला वाक्य देखिए डैश तो आज नहीं जाओंगा अब इसमें देखिए आगे दो अप्शन है मैं और तुम मैं तो आज नहीं जाओंगा क्या यह वाक्य सही है तो सही लग रहा है तो अब तुम से वाक्य बनाके देखिए तुम तो आज नहीं जाओंगा यह तो कितना आजीव वाक्य अटपटा लग रहा है तो इसलिए कौन सा शब्द जाओंगा अब अगला वाक्य देखिए डैश मिलकर खेलेंगे अब पहला हमारा सर्वनाम है हमारा हमारा मिलकर खेलेंगे क्या यह वाक्य सही लग रहा है आपको नहीं है न तो अब आप सोचिए यहां कौन सा शब्द आएगा अगला देखिए अब सर्वनाम अगला क्या है ह हम, हम मिलकर खेलेंगे, यह तो आखे सही है, तो यहां पर कौन सा सर्वनाम आएगा, हम, तो यहां हम को हम सही, करनिशान लगा देंगे, और यहां लिख देंगे, हम, हम मिलकर खेलेंगे, अब आगे देखिए, डैश काम कर लिया, अब यहां देखिए, उसे और मैंने, दो सर सई लग रहा है तो यहां हम कौन से सरव नाम भर देंगे यहां हम लिखेंगे मैंने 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 आप आगे देखिए बाहर डैश आया है बाहर कौन आया है या बाहर तुम्हें आया है यहां कौन सा शब्द आयेगा बाहर कौन आया है यह तो सही लग रहा है अब आगे देखिए बाहर तुम्हें आया है यहां कोश्चिन मार्क लगा देते हैं बाहर कौन आया है हम कोश्चिन पूछ रहे हैं कि बाहर कौन आया है इसलिए यहाँ पर कौन आ जाएगा और कौन को हम सही का निशान लगा देंगे कौन अब आगे देखिए अगलवाके डैश रमेश का भाई है अब रमेश का भाई कौन है देखिए वह रमेश का भाई है या उसे रमेश का भाई है तो उन्हों में से कौन सा सर्वनाम शब्द सही लग रहा है आपको, वे हैं, बिलकुल सही, तो वे को हम सही का निशान लगा देंगे, और यहां लिख देंगे वे हैं, तो आपने देखा इन सारे वाक्यों में हमने सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया, पहले में हमने मैं, तो आज नहीं जाओंगा, यहां मैं सर्वनाम के रूप में प्रयोग हुआ, यहां देखिए, हम मिलकर खेलेंगे, यहां हम सर्वनाम का प्रयोग हुआ, मैंने काम कर लिया, यहां मैंने सर्वनाम शब्द का प्रयोग हुआ, बाहर कौन आया है, यहां कौन शब्द का जगे हमने किसका इस्तमाल किया नाम की जगे हमने सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया है तो बच्चों सर्वनाम की से कहते हैं यह तो आपको बहुत अच्छे से समझा गया होगा जो शब्द संग्या के स्थान पर प्रयोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं तो चल लूर नेजी चनल